बता दें, शिरडी में दो दिवसीय मंथन शिविर के पहले दिन एनसीपी नेता अजीत पवार ने शिंदे फडणवीस सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि यह वक्त जोर से झूठ बोलने का है, राज्य की सरकार में यह जोर शोर से चल रहा है। उन्होंने कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों से आने वाली स्थानीय निकायों के चुनाव की तैयारियों में लग जाने के लिए कहा है। बैठक में एनसीपी प्रमुख शरद पवार मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शामिल हुए। बेचैनी महसूस होने पर उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। वहीं विधानसभा में विरोधी पक्ष नेता अजीत पवार ने कहा कि स्थानीय निकाय चुनाव जीतकर आए कार्यकर्ता पार्टी को ताकत देते हैं, इनसे विधायक और सांसद तैयार होते हैं। ऐसे में स्थानीय निकाय संस्थाओं के चुनाव में अपने विचारों को लोग चुनकर लाने के लिए किसी की प्रतीक्षा न करें। जब तक फैसला नहीं हो जाता तब तक अलग लड़ना है। ऐसे में कार्यकर्ताओं को अभी से ही काम पर लग जाना चाहिए। अजीत पवार ने कहा कि आज की शिंदे फडणवीस सरकार निकम्मी सरकार है। इनकी नाकामी से बड़ी परियोजनाएं बाहर चली गईं। इसके चलते लाखों युवकों को रोजगार के मौके गंवाने पड़े। पवार ने कहा कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने ही विधानसभा में कहा था कि राज्य में चार लाख करोड़ का निवेश आएगा, लेकिन अब महाविकास आघाड़ी के कार्यकाल में परियोजनाएं चले जाने की झूठी बातें बोली जा रही हैं। परियोजनाएं राज्य से बाहर जाना मतलब सरकार की विफलता है। यह सरकार जितने समय सत्ता में रहेगी उसका नुकसान राज्य को होगा, बेरोजगारी बढ़ती ही जाएगी। वहीं एनसीपी के प्रदेश अध्यक्ष जयंत पाटिल ने कहा कि राज्य की शिंदे फडणवीस की जल्द ही विदाई होगी। यह सरकार झूठ पर टिकी है। उन्होंने कहा कि शिवसेना में 40 विधायकों की बगावत के वक्त बीजेपी नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा था कि उनकी पार्टी का इससे कोई संबंध नहीं है, लेकिन वह वे कह रहे हैं कि उनके एक फोन पर विधायक बच्चू कडू गुवाहाटी रवाना हो गए। उनकी इस खुली टिप्पणी से जाहिर है कि बगावत के पीछे कौन था। पाटिल ने कहा कि जब पार्टी की आलोचना होती है तो इसका मतलब यह है कि पार्टी मजबूत है। उन्होंने कहा कि महाविकास आघाड़ी ने अच्छा काम किया, आज यह बात जनता को बताने की आवश्यकता है।